Good afternoon student, welcome to Shaurya Bharat Sainik School live classes. बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं, है ना। उससे पहले हाँ जी, good afternoon Ayush is there, good afternoon, जय हिंद आयुष। तो क्लास को शुरू करते हैं, उससे पहले एक बार अपना जो अपना Time Table है उसको देख लेते हैं। आई होप बहुत सारे बच्चों को तो ये याद हो चुका होगा क्योंकि रोज़ क्लास के अंदर आते हैं, बट फिर भी एक बार हम लोग उसको देख लेते हैं। तो 1:30 आपकी क्लास होती है जो अभी अभी हुई है ऋषभ सर की, देन 2:15 हमारी क्लास होगी। हम लोग साइंस पढ़ चुके हैं, अब जीके को डिस्कस कर रहे हैं, और राइट आफ्टर आपकी क्लास होती है kusha मैम की, जो आपको English पढ़ाएंगी। अच्छा अच्छा, है ना। गुड आफ्टरनून, ओके मानवी, जय, राज्यवर्धन, पुष्पेंद्र, जय हिंद सभी को। चलो सो, आज क्योंकि लास्ट डेट है, ठीक है, जो भी डिस्काउंट आपने जीता था जब 6 जून को एग्ज़ाम हुआ था उसमें, तो आज उसका लास्ट डे है। अगर आप इट रिडीम करेंगे तो आज ही उसको कर सकते हैं, उसके बाद में वो वैलिड नहीं होगा, ठीक है। उसके साथ साथ एक और इन्फॉर्मेशन, जैसे मैंने आपको बताया है कि सारे डिफेंस कोर्सेज के लिए shaurya bharat लेकर आया हल्ला बोल कोर्स, जो बहुत मिनिमम से मिनिमम रेट के अंदर यानी 999 रुपीज़ के अंदर आपको मिल जाएगा। उसके अंदर 30 डेज़ का कोर्स है, जिसमें आप 30 डेज़ के अंदर अपनी पूरी की पूरी तैयारी कर सकते हैं through video lectures, unlimited practice test, e book, live class, all of the there. And उसके अलावा भी लाइव एग्जाम आपको अलग से मिलेंगे जो बिल्कुल आपके एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर होंगे, ठीक है। तो इस कोर्स को आप भी खरीद सकते हैं, उसके बाद में अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं। तो जल्दी जल्दी इंफॉर्मेशन शेयर कीजिए। गुड आफ्टरनून कृषांक, जय हिंद। Hi Shreyas, okay, hi Ankur, good afternoon, good afternoon. चलो तो क्लास को शुरू करें। तो आज जैसा कि आप लोगों को टैगलाइन में भी दिख गया होगा कि हम लोग पढ़ने वाले हैं Sports and Games के बारे में। तो पहले मैं आपको बताती हूँ कि हम लोग इस पूरे चैप्टर के अंदर क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे, है ना। तो अब तक हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है, साइंस पूरी की पूरी लगभग हम लोगों ने ख़त्म कर ली है, है ना। अब उसके बाद में माउंटेन टेरेन पढ़े, लाइफ कैसी होती है फार्मर्स की वो देखा, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट कल ही हम लोगों ने ख़त्म किए हैं। अब जब हम लोग Sports and Games की बात करेंगे तो इसके अंदर हम कौन-कौन से Games होते हैं, कौन-कौन से Sports होते हैं, ठीक है, वो कहाँ पर होते हैं, कुछ नेशनल इंटरनेशनल कप्स और ट्रॉफीज़ के बारे में बात करेंगे, पर्टिकुलर कुछ बहुत फेमस जो स्पोर्ट्समैन है जो एक पर्टिकुलर Sports से जुड़े हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे और भी मज़ेदार फैक्ट्स। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर हम लोग इस तरह से पढ़ने वाले हैं, ओके।
ओके, सो uh, यहाँ पर एक स्टूडेंट अभी और एक नया जुड़ा है हमारे साथ में। एक तो I think Shreyas is new here, yes, and उसके साथ में कैडेट uh, प्रबंध प्रबंध है ना, I am मेरे ख्याल से मैं सही इसको प्रोनाउंस कर रही हूँ, प्रबंध है ना। एंड ही सेइंग के okay so you are also called as Palu, तो हम लोग आपको पालू कहें तो चलेगा ना? ओके। एंड बच्चों का एक और स्टूडेंट है, उसका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो है आ, बच्चों का जुनून। मतलब नाम कहाँ कहाँ से लेकर आते हो तुम लोग, इतने सारे जो अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे नाम है ना, वो कहाँ से लेकर आते हैं। हेलो हर्ष। तो चलो इसी नोट पे कि आज हमारे साथ में काफ़ी सारे नए बच्चे भी जुड़े हुए हैं, पुराने तो हैं ही हमेशा और क्लास में रहते ही रहते हैं, तो सब अच्छे बच्चे और प्यारे बच्चों के साथ में क्लास को शुरू करते हैं और हम अपने Sports को शुरू करेंगे द फेमस ओलंपिक Games से, ठीक है। तो ओलंपिक Games के बारे में हम लोग सब जानते हैं, क्योंकि आजकल तो हम लोग न्यूज़पेपर के अंदर भी उसको काफ़ी पढ़ रहे हैं, कोरोना की वजह से काफ़ी ज़्यादा चर्चा के अंदर है ओलंपिक Games, है ना, कि कैंसिल होंगे या उनका कंडक्शन होगा इसको लेके। तो देखते हैं कि ये जो ओलंपिक Games है ये इतने खास क्यों हैं, इनकी शुरुआत जो है वो कहाँ से हुई है ना। गुड नैतिक, वेरी नाइस, अच्छा हुआ आपने अपना नाम बता दिया, वरना मैं बच्चों का जुनून नाम से ही आपको एड्रेस करती, ठीक है। तो चलो हम लोग शुरू करते हैं ओलंपिक Games से। सबसे पहले तो ओलंपिक Games को हम पहले दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड करेंगे, एक एंशिएंट और दूसरा मॉडर्न। मॉडर्न वो है जो हम आज के सिनेरियो के अंदर देखते हैं, ठीक है। अब देखो, अगर मैं एंशिएंट Games की बात करूं, एंशिएंट ओलंपिक Games की बात करूं, तो ये हुए थे सिटी ऑफ ओलंपिया इन यूनान। और वो कब हुए थे, देखो कितना पुराना, हम लोग 776 बिफोर क्राइस्ट बीसी की बात कर रहे हैं। एंड बिकॉज ऑफ ये जो सिटी है वो सिटी ऑफ ओलंपिया में शुरू हुए थे, इसकी वजह से इनका नाम जो है वो ओलंपिक Games पड़ा, मतलब सिटी के नाम से इन Games का नाम रखा गया है। हाँ हाँ, अभी तो मैंने शुरू ही किया है अर्नव, अभी रिपीट कर देंगे, अभी बस पांच मिनट हुए क्लास को शुरू हुए। सो, हम लोग बात कर रहे हैं ओलंपिक Games की, सबसे पहले हम लोग शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो ओलंपिक Games को हम लोग दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड करेंगे, एंशिएंट जिसकी हम बात कर रहे हैं जो 776 बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट शुरू हो गए थे, और ये हुए कहाँ थे, सबसे पहले शुरू हुए थे सिटी ऑफ ओलंपिया जो है यूनान के अंदर, और इसी सिटी ऑफ ओलंपिया से इन Games का नाम जो है वो ओलंपिक Games पड़ा। गुड। नाउ अगर हम बात करते हैं अभी जो मॉडर्न ओलंपिक Games को हम लोग देखते हैं, ओके, सो ये जो मॉडर्न ओलंपिक Games हैं ये स्टार्ट हुए थे 1896।
और ये हुए थे start city of Athens Greece के अंदर, यानी एथेंस जो है ग्रीस में, वहां पर मॉडर्न ओलंपिक Games जो है वो शुरू हुए थे। अब देखो ध्यान रखना कि जिस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है बच्चों, आपको जवाब भी बिल्कुल वैसे ही देना है। अगर आपसे एंशिएंट गेम के बारे में पूछे तो ऐसा मत सोचना कि एथेंस लिख दिया और हम लोग तो मैम करेक्ट करके आए थे, फिर पता नहीं हमारा गलत कैसे हो गया। मोस्ट ऑफ द टाइम हमको ऐसी ही चीजें सुनने को मिलती है ना। तो आप ये देखो कि आपसे पूछा किस चीज के बारे में जा रहा है, एंशिएंट ओलंपिक Games के बारे में या फिर मॉडर्न ओलंपिक Games के बारे में। गुड। अब जैसा हम लोगों को पता है, it is organise at the interval of every four years. हर चार साल के अंदर ये ओलंपिक Games जो है उनको क्या किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है एवरी फोर इयर्स, है ना। जैसे हम लोग अगर हम वर्ल्ड कप की बात करते हैं, क्रिकेट की वर्ल्ड कप की बात करते हैं, एशियन Games को अभी हम लोग पढ़ेंगे, कॉमनवेल्थ Games को पढ़ेंगे, तो ये जितने भी Games हैं या जितनी भी ट्रॉफीज हैं, इन सब का एक निश्चित या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं फिक्स्ड इंटरवल होता है जब इनको ऑर्गेनाइज किया जाता है। हर साल ये Games नहीं होते हैं। गुड, चलो अब देखो ये जो ओलंपिक Games हैं, पहले तो ये देख लो, ये जो ओलंपिक का सिंबल है, सिंबल भी क्यों खास है हम इसके बारे में अभी बात करेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। पहले देखते हैं कि ये ओलंपिक Games जो है तो कौन ये डिसाइड करता है कि ये जो प्लेस, जो हमारे ओलंपिक Games है ये नेक्स्ट कहाँ पर होने वाले हैं। So there is a committee called the International Olympic Committee. Good, ये स्टैब्लिश हुई थी 1894 के अंदर। गुड, और ये कमेटी डिसाइड करती है कि ओलंपिक Games जो है वो कौन सी सिटी या कौन सा नेशन जो है वो होस्ट करेगा। ओलंपिक Games के अंदर सारे डिसीजन जो हैं वो कौन लेता है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। गुड, तो ये हमारे एक कमेटी है जो कि ये डिसाइड करेगी कि ओलंपिक Games कहाँ होंगे। इवन अगर आप ये देखते हो कि ओलंपिक Games जो है उनको कैंसिलेशन भी करना है अगर, तो उसका भी मतलब क्या होता है या वो कैंसिलेशन कब होंगे ये भी कौन डिसाइड करेगा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। हम और आप बैठ के डिसाइड नहीं कर सकते कि ये जो है कब ओलंपिक Games होंगे या कब जो है वो इसको कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो okay, so Manvi is point.
अभी हाँ हाँ अभी अभी सब, अरे मैंने बोला तो था, अभी सिंबल देखो, सिंबल के बारे में हम लोग सब जो है वो डिस्कस करेंगे। हाँ ओके, मेरे को एक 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 करके क्वेश्चन लेने दो। हम्म अभी एक एक करके हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। My picture is not coming, अरे ये तो बहुत मुश्किल हो गई कि मेरी पिक्चर नहीं आ रही है। ओके, सो पहले मानवी के सवाल का जवाब देते हैं। हाँ यूनान से हो गया। अब देखो एडी का मतलब होता है anno, A double N O, anno Domini, Domini, anno Domini. जैसे बीसी बिफोर क्राइस्ट, तो एनो डोमिनी, ये जो ईसा जो हम लोग क्राइस्ट है उनके बर्थ के बाद का जितना भी समय है उसको एडी से रिप्रेजेंट करते हैं। गुड, पहला question. Okay next IPL is there. हाँ फुटबॉल, फीफा, ये सब कप्स जो होते हैं जिनकी भी बात हम लोग करते हैं, इनका एक टाइम पीरियड होता है जो एक निश्चित अंतराल पर होता है, ठीक है। यस बिल्कुल सही है Harsh, every colour belongs to a different continent. अभी मैं बस इसको बताने ही वाली हूँ, ठीक है। हम्म yes, every colour represent a different continent. Good. Yes, every Olympic take place in every four years, बिल्कुल सही है पालो, ठीक है। चलो अब ये अच्छी बात है कि हाँ ये सब लोग, हाँ एनो डोमिनी लिख भी दिया। देखो Sairaj, good afternoon Sairaj. After Jesus Christ, हाँ आफ्टर क्राइस्ट को ऐसे ये पूरा उसमें लैटिन में बोला जाता है एनो डोमिनी, ठीक है। चलो अब यहां तक हो गया, अब आगे बढ़े हम लोग। ओके सो ये जो कमेटी है इसका प्लेस क्या है, सैकन। नाउ इट्स जो इसका हेडक्वार्टर है वो है लोसान स्विट्जरलैंड के अंदर। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हर एक जो डिसीजन जो ओलंपिक कमिटी, जो ओलंपिक से रिलेटेड होगा, उनके Games के ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होगा, वो कौन लेगा, वो लेगा ये कमेटी। गुड। अब पहले लास्ट ओलंपिक की भी बात करेंगे और नेक्स्ट ओलंपिक की भी बात करेंगे, पर क्योंकि काफी सारे बच्चे इस क्वेश्चंस को पूछ रहे हैं तो यहीं पे हम लोग देख लेते हैं, है ना। अब देखो यहाँ पर आपको ये पांच रिंग्स नजर आ रही हैं, ठीक है। ये ओलंपिक का लोगो है और यहाँ पर यस you are right, हर एक रिंग जो है वो अलग अलग कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। अब लिख लो, लिखो आप लोग सारे के सारे। रेड जो है that represent America, green for Asia, yellow for Africa, black for Europe and blue जो है वो ओशियाना को प्रेजेंट करती है, ठीक है। अरे पालो अभी रुको, अभी <laughs> सारे के सारे लिख दिए इसने, ए एम पी एम भी लिख दिया, एंटी मेरिडियन भी लिख दिया और प्राइम मेरिडियन भी लिख दिया, ठीक है। चलो तो सबके नाम लिखे आप लोगों ने कि कौन से रिंग जो है वो किसको रिप्रेजेंट करती है। पर्टिकुलर रिंग के ऊपर कभी क्वेश्चन नहीं आता बच्चे, पर फिर भी आप जब लिख रहे हो, नोट्स बना रहे हो, तो नोट्स बिल्कुल अपने कंप्लीट होने चाहिए। जितनी ज्यादा नॉलेज हमको हो उतनी ज्यादा अच्छी होनी चाहिए, ठीक है।
गुड, ऑल डन। चलो, सो रेड मैंने आपको बताया America, green for Asia, yellow for Africa, जो ब्लैक है वो यूरोप को और जो ब्लू है वो प्रेजेंट करती है रेड फॉर अमेरिका। हाँ हाँ मैं रिपीट कर रही हूँ वापस, लिख लो आराम से, लिख लो आराम से, आराम आराम से। Africa yellow, America red, Asia green, Europe black and Oceania is blue. ठीक है, हो गया सब लोगों का। अब आगे बढ़े, आई होप अब सब लोगों ने लिख लिया होगा। ओशनिया, ओशनिया ब्लू भाविक ओशनिया, जैसे ओशन है वैसे ओशनिया। तो वैसे तो सेवन कॉन्टिनेंट है, पर यहाँ पर रिंग्स जो है वो सेवन नहीं है, यहाँ पर रिंग्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, पांच ही है। ठीक है, चलो अब देखो नेक्स्ट ओलंपिक्स जो है इसको थोड़ा सा यहाँ पर हम लोगों ने चेंज कर दिया है। नेक्स्ट ओलंपिक जो है वो होने वाले थे जापान के अंदर 2020 के अंदर, but due to corona pandemic वो Games जो है वो कैंसिल कर दी गया और अब 2021 यानी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर ये गेम वापस से प्रपोज्ड है, है ना, यानी कि अपकमिंग जुलाई के अंदर ये Games जो है वो यहाँ पर प्रपोज है जापान के अंदर। तो वैसे जैसे मैंने आपको बताया कि हर चार साल के अंदर ये Games होते हैं, बट कोई सर्कमस्टेंस ऐसी हो सकती है जब ये Games कैंसिल भी हो सकते हैं, पहले भी हुए हैं और हो सकता है आगे कुछ ऐसा हो तो आगे भी हो सकते हैं, लेकिन उसका डिसीजन कौन लेगा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। ठीक है, हाँ पालो क्या किया है ना कि देखो सेवन जो मेन कॉन्टिनेंट थे वो ले लिया और बाकी के जो बचे हैं उनको ब्लू के अंदर इंक्लूड कर लिया। हर्ष क्या रिपीट करूं, कौन सा वाला सेंटेंस या कौन सा वाला जो है रह गया वो रिपीट करूं, कलर रिपीट करूं वापस सारे जो रिंग्स के कलर है वो ग्रीन, देखो मैं बताती हूँ, अच्छा लिख लो आराम आराम से लिखो, ठीक है, पहले आराम आराम से लिख लो। ग्रीन फॉर एशिया है ना, and yellow for Africa, good. Green Asia, yellow for Africa, red for America, red America के लिए बच्चे, जो आपका ब्लैक दिख रहा है वो यूरोप के लिए और ब्लू है वो ओशनिया के अंदर, ठीक है।
राज्यवर्धन क्रिकेट पे आएंगे ना जब बीसीसीआई के बारे में भी बताऊंगी, ठीक है। अभी ओलंपिक्स देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े। तो एवरी फोर इयर्स ये होते हैं, लेकिन नेक्स्ट जो है वो 2021 के अंदर होगा, जापान के अंदर। गुड ना। अब हम बात करते हैं कि ये जितने भी Games होते हैं जो कि ओलंपिक Games होते हैं, इनके अंदर सबसे इंपॉर्टेंटली विमेन का पार्टिसिपेशन कब शुरू हुआ। जब मैं आपसे बात कर रही हूँ कि एंशिएंट ओलंपिक Games की, तो एंशिएंट Games के अंदर तो विमेन का पार्टिसिपेशन नहीं हुआ होगा, है ना। तो ये पार्टिसिपेशन शुरू हुआ 1900 एडी के अंदर फ्रॉम सेकेंड ओलंपिक Games, यानी सेकेंड ओलंपिक Games से विमेन का पार्टिसिपेशन शुरू हो गया। एंड जो INDIA की जो फर्स्ट विमेन थी जिन्होंने इन, हम, हम लोगों को ओलंपिक के अंदर रिप्रेजेंट किया वो थी Mary Leela Rao, and she was a athlete, है ना, एक एथलीट थी मैरी लीला राव। उन्होंने सबसे पहले ओलंपिक Games के अंदर INDIA को रिप्रेजेंट किया था। ओके, तो आई होप अभी सारे के सारे बच्चे जो हैं उन लोगों को कलर और ओलंपिक वाला जो है वो कॉन्सेप्ट, किसी का भी कलर अगर रह गया हो तो आपस में शेयर कर लो भाई, है ना। हाँ, नहीं तो जब अपनी क्लास खत्म होगी ना मैं लास्ट में लिख दूंगी, ठीक है, लास्ट में लिख दूंगी तो उसको देख लेना अगर किसी को भी कोई भी कंफ्यूजन हुआ। सो दिस वाज। अब हम लोग देखते हैं कि ओलंपिक Games जो लास्ट ओलंपिक Games हुए थे रियो के अंदर, है ना, तो नेक्स्ट होने वाले थे 2020 जापान के अंदर जो कैंसिल हो गए। अब रियो ओलंपिक जो लास्ट ओलंपिक है उसके अंदर भारत जो था वहां उनका खुद का या हमारे INDIA का कैसा जो परफॉर्मेंस था। तो सबसे पहले देखो, पहले हम बात करते हैं फ्लैग बेयरर की, और वो थे Abhinav Bindra in the inaugural ceremony. अब यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनो, जब भी ये नेशनल इंटरनेशनल गेम शुरू होते हैं, एशियन Games होते हैं, कॉमनवेल्थ Games शुरू होते हैं, तो इनकी एक इनॉग्रल सेरेमनी होती है और उसके साथ साथ एक क्लोजिंग सेरेमनी भी होती है। अब जैसे नाम से आपको पता चल रहा है, इनॉग्रल सेरेमनी का मतलब क्या, जब गेम शुरू होते हैं तो उससे पहले जितना भी टीम्स जो होती हैं जो ओलंपिक में पार्टिसिपेट करने के लिए क्वालिफाई करती हैं, वो टीम एक पूरे स्टेडियम के अंदर यहाँ पर क्या होता है, इनॉग्रल सेरेमनी के अंदर हिस्सा लेती हैं। और इस सेरेमनी के अंदर हर एक कंट्री का एक जो एथलीट है या कोई एक स्पोर्ट्समैन है वो क्या करता है, उस कंट्री का फ्लैग जो है उसे बियर करता है, वो सबसे आगे आगे चलता है और फिर उसके बाद में उसकी जो पूरी की पूरी टीम है या जितने भी लोग उसकी टीम में है पर्टिकुलर देश से, वो उसके पीछे पीछे चलते हैं। गुड। सो ये होती है inaugural ceremony and same happened with in the closing ceremony also. तो क्या होता है कि क्लोजिंग सेरेमनी और इनॉग्रल सेरेमनी के अंदर जो फ्लैग बियरर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सो, 2016 के अंदर जो रियो ओलंपिक्स थे उनमें इनॉग्रल सेरेमनी के अंदर जो फ्लैग बियरर थे वो थे अभिनव बिंद्रा। अब हम लोग जानते हैं अभिनव बिंद्रा को ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट है इन दी शूटिंग, और क्लोजिंग सेरेमनी के अंदर ये फ्लैग बियरर बनी थी साक्षी मलिक। और साक्षी मलिक को भी हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, वो भी ओलंपियन है, यहाँ ओलंपिक गोल्ड जो मेडलिस्ट है, उन्होंने हमारे INDIA के लिए रेसलिंग में क्या जीता था, ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो she was the closing ceremony flag bearer. Good, बिल्कुल shooting. Thank you Palo, thank you so much. ठीक है, और मैरी कॉम नहीं था, मैरी कॉम नहीं है वो, वो लीला वो अलग है राव, वो मैरी कॉम तो बहुत बाद में गई थी रिप्रेजेंट करने के लिए। मैं बोल रही हूँ फर्स्ट जो लेडी थी ना जिन्होंने रिप्रेजेंट किया था उनको। ठीक है, yes shooting is there, yes shooting में गोल्ड मेडल जीता था उन्होंने हम ओलंपिक्स के अंदर, है ना। साक्षी मलिक रेसलर, अभी बता देते हैं उन्होंने क्या किया था। अब देखो, अब हम आते हैं जो रियो ओलंपिक्स लास्ट ओलंपिक्स थे उसमें INDIA का परफॉर्मेंस कैसा था। Good, so PV Sindhu silver medal in badminton, उन्होंने सिल्वर मेडल दिलाया था INDIA को बैडमिंटन के अंदर। एंड साक्षी मलिक जिनकी मैं बात बता रही हूँ आपको, उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था रेसलिंग के अंदर। तो ये दो मेडल हम लोगों को मिले थे, ठीक है। और इन मेडल्स के साथ में जो INDIA था वो सिक्सटी सेवेंथ रैंक पे था, जो एक और जो कंट्री है उसने भी शेयर की थी और वो कंट्री है मंगोलिया, ठीक है। तो मंगोलिया के पास में भी एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज था जैसे कि INDIA के पास में था। तो ये जो सिक्सटी सेवेंथ पोजीशन है ये INDIA और मंगोलिया दोनों ने शेयर की थी, ठीक। अब क्योंकि ये लास्ट ओलंपिक की बात है, अभी तक तो हुए नहीं है, तो इसीलिए ये मेडल्स जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गुड। राजीवर्धन जो तुम लिख रहे हो वो इसका मतलब ये है कि वो सारे लोग जो हैं ओलंपिक्स में जा चुके हैं। हाँ बिल्कुल जा चुके हैं, ओलंपिक्स के अंदर रिप्रेजेंट कर चुके हैं। बट सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट होता है जो मेडल मिलता है हम लोगों को वो लास्ट और जो आने वाला यानी कि अपकमिंग है। Good, so this was all about the Olympics. अब हम आते हैं सेकेंड सबसे बड़े Games के ऊपर जिसे हम लोग बोलते हैं कॉमनवेल्थ Games, ठीक है। अब ये कॉमनवेल्थ Games जो है this it get started in 1930 in Hamilton Canada. सबसे पहले 1930 के अंदर ये कॉमनवेल्थ गेम जो है वो स्टार्ट हुए थे, ठीक है। लास्ट जो गेम हुआ था वो हुआ था 2018 के अंदर, है ना, 2018 के अंदर हुआ था और वो था 21 कॉमनवेल्थ Games जो हुआ था गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और नेक्स्ट जो होगा वो होगा ब्रिंगहैम इंग्लैंड के अंदर, जो होगा 2022 के अंदर। ओके ठीक है, अब जैसे मैंने आपको बताया कि हर एक जो Games हम लोग देखते हैं उनकी एक अपना एक पूरा इंटरवल होता है। तो just like Olympics, Commonwealth Games जो है वो भी हर चार साल में होते हैं। यहाँ पर आपको पता ही चल गया होगा कि कॉमनवेल्थ गेम जो है वो हर चार साल के अंदर होते हैं। वेरी नाइस अर्नव। अर्नव ने बोला है कि उसके पास में चार गोल्ड मेडल है जो उसने अलग अलग Sports के अंदर जीते हैं। बाकी बच्चों के पास में भी होंगे आई होप, है ना, बाकी सब बच्चों के पास में भी होंगे। गुड, ये देखो हर्ष ने भी बता दिया, I got gold medal in athlete in class five. तो मुझे लग रहा है कि हमारे जो अब आने अपकमिंग जो भी ओलंपिक्स आएंगे या कॉमनवेल्थ Games आएंगे ना, उसमें हमारे पास में बहुत अच्छे अच्छे एथलीट होने वाले हैं जो INDIA को वहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे और हमें ढेर सारे सिल्वर भी नहीं, मैं तो सब गोल्ड ही एक्सपेक्ट कर रही हूँ, बहुत सारे Games के अंदर हम लोगों को गोल्ड मेडल मिलने वाले हैं, है ना। क्या कहते हो सभी लोग, ऐसा ही होने वाला है ना कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग आगे जाएंगे, INDIA को रिप्रेजेंट करेंगे ओलंपिक्स के अंदर, कॉमनवेल्थ Games के अंदर। अभी हम लोग एशियन भी पढ़ेंगे और वहां से खूब सारे गोल्ड मेडल जो है वो लेकर आएंगे, है ना। चलो थम्स अप लगा दो सब लोग इसी बात के ऊपर, बहुत अच्छी स्पिरिट है कि हम लोग बिल्कुल INDIA को रिप्रेजेंट करेंगे। करोगे ना सब INDIA को रिप्रेजेंट आगे जाके? पुष्पेंद्र ने भी बोला है ऑफ कोर्स, मतलब हर्ष इज सो कॉन्फिडेंट। हर्ष कहता है हाँ मैम ऑफ कोर्स, इसमें पूछने वाली क्या बात है, वो तो बिल्कुल हम लोग करेंगे ही करेंगे। अरे वाह, ब्रिजेश भी बोल रहा है कि मैम मैं मेरे को हर क्लास में गोल्ड मेडल मिलता है, पढ़ाई में बहुत अच्छा होगा, है ना। तो ये आगे जाके हमारे INDIA को और ज़्यादा आगे लेके जाएंगे, साइंटिस्ट बनेंगे। Brain olympiads, yes yes yes. Good afternoon Jayashree, you are late. Okay, so Avega is wanted to be a fighter. हाँ तो अब ये लोग सब वहां पर जाएंगे, INDIA को रिप्रेजेंट करेंगे, तो कोई ना कोई देश की सेवा करने के लिए भी तो होना चाहिए ना। हम्म, तो वहां पे अच्छा परफॉर्म करना ना, तो वहां पर भी बड़े अच्छे अच्छे मेडल्स मिलते हैं, है ना। जब हम लोग डिफेंस सर्विसेज में जाते हैं तो वहां पे भी तो हम लोगों को रैंक्स मिलती है, मेडल्स मिलते हैं, तो वो क्या किसी गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल से कम है क्या? वो तो मतलब और भी ज्यादा अच्छा काम है, तो वहां पे कमा लेना।
चलो बढ़िया। तो इतने अच्छे और प्यारे प्यारे बच्चे हैं यहाँ पर and they are so much talented. कोई सेवा करना चाहता है देश की, है ना, कोई कह रहा है मैं तो बाहर जाऊंगा और सिल्वर मेडल लाऊंगा और गोल्ड मेडल लेकर आऊंगा। सारे बच्चों के लिए क्लैपिंग। चलो सब लोग क्लैप करो, चलो अपने लिए क्लैप करो, मैम भी क्लैप कर रही है, आप भी क्लैप करो। चलो एक क्लैपिंग तो सारे बच्चों के लिए बनती है क्योंकि बहुत इंटेलिजेंट भी हैं और उसके साथ साथ किसी ना किसी गेम के अंदर भी हैं। क्लैप करो फटाफट फटाफट। चलो फिर क्लास को आगे बढ़ाएंगे, कॉमनवेल्थ गेम से लेके जाएंगे। कृष्ण नहीं, क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा बच्चे। What what are Olympic symbol? Colour country, no not colour country, is colour continent. जो रिंग्स है ना वो कलर कॉन्टिनेंट है। कोई बात नहीं जयश्री, इट्स ओके। हम्म, चलो all the best for all your future. जो भी आप करना चाहते हो, आप ओलंपिक्स में जाओ, एशियन Games में जाओ, कॉमनवेल्थ Games में जाओ, है ना, देश को रिप्रेजेंट करो, आप पायलट बनो, आईएएस बनो, एनडीए में जाओ, सारे के सारे बच्चे जो भी हैं सब अच्छे अच्छे बच्चे हैं। ज़रूर जो भी आप लोगों ने सोचा है वो अचीव करोगे ही करोगे। इस नोट के ऊपर आप आगे चले, गुड। चलो चलो आगे बढ़ते हैं। सो, जब हम लोग कॉमनवेल्थ Games की बात कर रहे थे, गुड। नाउ कॉमनवेल्थ Games जैसे मैंने आपको बताया एवरी फोर इयर्स में होते हैं, है ना। तो लास्ट ट्वेंटी फर्स्ट था, अब अपकमिंग जो होगा वो ट्वेंटी सेकेंड होगा। गुड। अब ये जो कॉमनवेल्थ Games है और अगर हम लोग ओलंपिक Games की बात करें तो कॉमनवेल्थ Games के जो पार्टिसिपेंट कंट्री है उनका नंबर है फिफ्टी फोर। नोट करो सारे के सारे लोग। चलो हाँ जी, अब आप वापस नोट्स पे आ जाओ बच्चों, है ना। अब फिफ्टी फोर लिखो, just like this. fifty four countries are member of Commonwealth, जो कि इस कॉमनवेल्थ गेम के अंदर पार्टिसिपेट करती हैं। INDIA is one of them. Very nice Manvi, very good. तो देखो इतना यही तो मतलब मजा है कि पढ़ाए और उसके साथ में देखने को भी मिले कि अरे वाह कितने सारे अचीवर्स जो है वो हमारी क्लास के अंदर बैठे हुए हैं। हम्म, गुड गुड।
भाभी कह रहा है मेरे पास में तो बीस है पूरे मेडल्स, अलग अलग है, अलग अलग उसमें मैंने Sports में और एंटर किए। चलो तो we are done with Commonwealth Games. अब आगे बढ़े। Now coming to another games which are very much important and they are the Asian Games. So जैसे हम लोगों को नाम से ही पता चल रहा है कि एशियन Games है तो नेचुरल सी बात है कि जो भी एशियन कंट्रीज हैं वो ही इसके अंदर हिस्सा लेती हैं, but not all, only 46 countries out of 48 Asian countries participate in Asian Games and they started on 4th March 1951 in New Delhi. ये हमारे देश से शुरू हुए हैं सबसे पहले, ठीक है। हाँ, तो टोटल हमारे पास में 48 ऐसी कंट्रीज हैं जो कि पार्टिसिपेट, जो कि एशिया के अंदर है, लेकिन उनमें से 46 कंट्रीज जो हैं वो एशियन Games के अंदर पार्टिसिपेट करती हैं। गुड, हाँ हाँ, तुम सभी के सभी लोग बेस्ट हो। हाँ, एक जना नहीं, अभी तो जो भी बच्चे हैं वो सारे के सारे जो है वो बेस्ट है, ठीक है। नाउ अब ये जो एशियन Games है इनके अंदर जो हॉकी है उसको इंक्लूड किया गया फर्स्ट टाइम इन टोक्यो 1958। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, साथ साथ लिखते भी जाओ। सब लोग नोट्स बना रहे हो ना अपने साथ में बैठ के? हाँ हाँ मानवी, मैंने देख लिया, इलेवन मेडल्स हैं। हाँ जी, वुशु के अंदर है, गोल्ड भी है, सिल्वर भी है और ब्रॉन्ज भी है, सारे के साथ स्टडीज भी है। ओहो, स्टडी के अंदर भी गोल्ड मेडल है। हाँ, तो खेल के अंदर भी मिल सकता है, स्टडी के अंदर भी है, जैसे ब्रेन ओलंपियाड के अंदर भी काफी सारे बच्चों को मिला हुआ है। चलो ओके, जयश्री अभी अभी कभी मेरे पास में भी ट्वेंटी वन है, ट्रॉफीज भी हैं, ठीक है। ओके चलो, अब सब बच्चे साथ साथ लिख भी रहे हैं, बताते रहो अपने अचीवमेंट, बट उसके साथ साथ नोट डाउन भी करते रहो, ठीक है। हम लोग इसी तरह से क्लास को आगे बढ़ाएंगे। Now now coming to this, this is marathon run, ठीक है। अब नेचुरल सी बात है, हम लोगों ने रेस भी देखी है, हम लोगों ने 400 मीटर देखा है, 100 मीटर देखा है, 200 मीटर देखा है, but this is somehow different. अब ये डिफरेंट क्या है कि डिस्टेंस जो है मैराथन रन का वो होता है 26 26 माइल्स, या हम ऐसा बोल सकते हैं 26 माइल 385 यार्ड और 42.196 किलोमीटर। और ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है क्योंकि इसके ऊपर, ठीक है, तो ये क्या है कि मैराथन रन, जब अभी हम लोग बात करते हैं कि क्योंकि काफी ज्यादा सुनने के लिए मिलता है कि मैराथन रन है, तो मैराथन रन का मतलब क्या होता है? तो मैराथन रन में ऐसा नहीं है कि आपको 200 मीटर आपने एकदम स्प्रिंट किया और उसके बाद में आप पहुंच गए और बस खत्म हो गई रेस, और 100 मीटर 400 मीटर नहीं, ये बहुत लंबी चलने वाला जो एक रन होता है और जिसकी लंबाई अप्रोक्सीमेटली 42 किलोमीटर होती है। Good, yes, half marathon is there also, yes बिल्कुल सही बात है, half marathon is there. Good good, चलो इसीलिए तो बिल्कुल अपलॉड किया है कि सारे के सारे बच्चे जो है इतने टैलेंटेड हैं, तो उनके लिए एक मतलब राउंड ऑफ अप्लॉज तो बिल्कुल बनता ही बनता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं ना। अब ये हमारे कुछ मेजर Games थे, जैसे कि हम लोगों ने ओलंपिक्स देखा, कॉमनवेल्थ देखा, फिर हम लोगों ने एशियंस भी देखा। गुड, सो इसके बाद में अब हम जो नेक्स्ट सेगमेंट डिस्कस करेंगे अपने इस लेक्चर के अंदर वो है major games and their cup and trophies. ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे Games हैं, कई सारे ट्रॉफीज आप लोगों ने सुनी भी होंगी कि ये जो ट्रॉफीज है, जैसे अभी मुझसे राज्यवर्धन बार बार पूछ रहा था मैम, जैसे आईसीआई होता है या बीसीसीआई होता है, तो ये सब ऑर्गेनाइजिंग कमिटीज हैं जो एक पर्टिकुलर गेम से रिलेटेड होती है, पर्टिकुलर Sports से रिलेटेड होती हैं। बिल्कुल वैसे ही कुछ कप्स और ट्रॉफीज होते हैं जो हर एक गेम से जुड़े हुए होते हैं, तो हम लोग उनको डिस्कस करेंगे। और आपने क्या करना है, ट्रॉफी पहले सबसे पहले गेम का नाम लिखना है, पहले मैं आपको गेम का नाम बताऊंगी और फिर हम लोग उसकी जो ट्रॉफीज है उनको डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलो। हाँ आदित्य, मैंने पढ़ लिया आपका मैसेज के फिफ्टी फिफ्टी है, टोटल इज एक्चुअली 42। ठीक है, एंड जैसे मैंने बताया मैराथन जो होता है वो कैसे स्प्रिंट से अलग होता है कि एक बार में आपको नहीं दौड़ना है ना, हाँ लगातार चलने वाला होता है। Buffer, buffer as in like जो बफरिंग हो रही है, जो चलने से पहले हमारे जो इंटरनेट के साथ में बफरिंग होती है वो वाला बफर पूछ रहे हो आप पूजा? चलो अब सबसे पहले हम लोग देखेंगे हॉकी से। ठीक है, अब आप लोगों को पता है कि हॉकी हमारा नेशनल गेम है, है ना, ये बात हमको सबको पता है। तो पहले आप गेम लिखोगे हॉकी। अब हम देखेंगे हॉकी से रिलेटेड कौन कौन से इंपॉर्टेंट कप्स हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रॉफीज है। तो सबसे पहला बेटन कप, गुड। और इसको आप साथ साथ नोट डाउन करेंगे सभी बच्चे। Second Rangaswamy cup, third Aga Khan cup, Lady Ratan Tata trophy, Dhyanchand trophy and Wellington cup. So this was all about the hockey. ये सब के सब हॉकी से रिलेटेड है। गुड। चलो अब नेक्स्ट हम लोग आते हैं फुटबॉल के ऊपर, क्योंकि अभी अभी मैंने कमेंट बॉक्स के अंदर पढ़ा फीफा, है ना, तो फुटबॉल में आते हैं हम लोग। फुटबॉल में सबसे पहले ड्यूरेंट कप, देन उसके बाद में Rover cup, Santosh trophy, Subroto Mukherjee cup and Merdeka cup. ये सारे के सारे कप्स जो हैं वो जुड़े हुए हैं हमारे फुटबॉल से। गुड। एंड फीफा जो है वो तो ऑर्गेनाइजेशन है, फीफा इज ऑर्गेनाइजेशन है। चलें आगे। गुड। अरे वाह, मदर के पास में भी है। गुड, वेरी नाइस, गुड। हाँ अभी क्रिकेट आ रहे, क्रिकेट तक आ रहे, आ गए देखो क्रिकेट में। तो क्रिकेट में हमारे पास में है Ranji trophy, Irani trophy, Duleep trophy and Deodhar trophy. इसके बाद में भी हमारे पास में बहुत सारे कप हैं जो क्रिकेट के अंदर हैं, हम लोग जानते हैं। हम्म, you have Durand cup, wow nice. चलो नेक्स्ट इज बैडमिंटन। बैडमिंटन में Narang cup, Chadha cup, Thomas cup and Kuber cup. ठीक है, टूर्नामेंट के नाम है कप, सोच मत लेना कि कप कुछ और है, टूर्नामेंट के नाम है। एंड पोलो में एक है रा, राधा मोहन कप। गुड। हाँ, full form of FIFA, federation of international football association, federation of international football association. तो ये एक्चुअली एसोसिएशन है, जैसे मैंने आपको ओलंपिक कमेटी के बारे में बताया ना, उस तरह से एसोसिएशन है जो फीफा कप को ऑर्गेनाइज करता है। जस्ट लाइक बीसीसीआई। हाँ ओके, चलो ये तो कप हो गए। अब हम देखते हैं कुछ बहुत फेमस स्टेडियम्स और वहां पर खेले जाने वाले गेम। तो सबसे पहला इंदिरा गांधी स्टेडियम जो है इंडोर गेम्स के लिए and it is located in Delhi. Second Shivaji stadium for hockey, our national game, जो भी है दिल्ली के अंदर।
हाँ, अरे एक्चुअली जयश्री बहुत सारे कप हैं, मतलब बहुत ज्यादा कप एंड ट्रॉफीज होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं, पर हम जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसको डिस्कस कर रहे हैं। हम्म, अगर आप चाहो तो एजरा लिख सकते हो। मानवी क्वेश्चन हम लोग सैटरडे को करते हैं, है ना, सैटरडे को करेंगे, क्योंकि अभी तो आपको पता है कि मैं इसी चैप्टर में से क्वेश्चन पूछ रही हूँ। जब मिक्स होके क्वेश्चन आते हैं ना तब ज्यादा मजा आता है, और चैप्टर एक बार पूरा खत्म हो जाएगा फिर हम लोग क्वेश्चन ले लेंगे उसके, ठीक है। चलो now next is Yuva Bharati stadium for football and it is located in Kolkata. Next is Wankhede stadium, हमको पता है वानखेड़े स्टेडियम बहुत फेमस है क्रिकेट के लिए और वो है मुंबई में। Next is Eden Garden, Eden Garden भी क्रिकेट के लिए है और वो भी है कोलकाता में। एक्चुअली ज्यादातर जो स्टेडियम है वो क्रिकेट के लिए ही है। Then Wimbledon it's lawn tennis के लिए है और वो है लंदन के अंदर, ठीक है, ओके। और मानवी, मैं सारे क्वेश्चंस जो है ना आपसे बीच बीच में पूछती हूँ, क्लास को खत्म होने का टाइम नहीं देती हूँ, पहले बीच में पूछती रहती हूँ, अच्छा बताओ इसके बारे में आपको क्या पता है, तो आप लोग सब जवाब देते ही हो ना, है ना। That's I just deal the class. चलो नेक्स्ट ब्रैबोर्न स्टेडियम, वो है हमारा क्रिकेट का और वो भी है मुंबई में। Next Green Park stadium also cricket, Kanpur. Then Barabati stadium cricket के लिए है, वो है Cuttack. Chinnaswamy stadium another stadium for cricket जो है बैंगलोर के अंदर, एंड मोटेरा स्टेडियम जो है अहमदाबाद में, and it is also for cricket, ठीक है। नाउ फिरोज शाह कोटला, हम लोग जानते हैं इसको, बहुत फेमस स्टेडियम है, जस्ट लाइक वानखेड़े, वो है दिल्ली के अंदर। Chepauk stadium cricket Chennai and Perth, Brisbane, Melbourne, वो भी है मेलबर्न क्रिकेट और वो है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, मेलबर्न के अंदर। हाँ, वानखेड़े स्टेडियम, वानखेड़े स्टेडियम और फिरोज शाह के कोटला स्टेडियम बहुत ही ज्यादा फेमस हैं। गुड, चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। Now now coming to the national games of major country, इसमें से बहुत सारे आपको पता होंगे, मुझे मालूम है, जैसे INDIA का हम लोगों को सबको पता है कि INDIA का नेशनल गेम्स जो है वो है हॉकी, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो बाकी कंट्रीज हैं उनका Thames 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 general Manoj Mukund Naravane, Thames, तो you wish if you, because e notes तो उसके अंदर होंगे ना, मोबाइल के अंदर होंगे, पर आप लिखो। कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जो मैं एक्स्ट्रा बताती हूँ Manvi, so it's better if you write down, ठीक है। चलो, सो यूएसए में देखते हैं हम लोग, यूएसए का जो नेशनल गेम है वो है बेसबॉल। अब बेसबॉल के बारे में हम लोगों को क्या पता है, तो देखो बेसबॉल की ये मैंने एक पिक्चर लगाई है, है ना। सो बेसबॉल का ये बैट है, तो इसका बैट जो होता है वो ज्यादा खास होता है, जो बेसबॉल बैट कहते हैं वो बैट जो होता है क्रिकेट की तरह फ्लैट नहीं होता, वो राउंड होता है, जस्ट लाइक दिस। इसमें भी बॉल है, पीछे भी पूरा कीपर भी है यहाँ पर। तो ये यूएसए का नेशनल गेम है। स्पेन के बारे में तो हम लोगों को बहुत पता है, बुल वॉर उनका नेशनल गेम है बुल वॉर। तो हम लोगों ने कई सारी पिक्चर्स के अंदर या होपफुली किसी दूसरे सीरियल के अंदर या टीवी के अंदर देखा होगा कि बुल वॉर क्या होती है, बुल रेस क्या होती है, है ना, ये तो हम लोगों ने देखा होगा। उसके बाद में चाइना का जो नेशनल गेम है वो है टेबल टेनिस। मलेशिया का नेशनल गेम है बैडमिंटन। पाकिस्तान का just like us hockey is a national game, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का नेशनल गेम है क्रिकेट। गुड, चलो कुछ और देख लेते हैं हम लोग। INDIA, हम लोगों को पता है कि हमारा नेशनल गेम है हॉकी, है ना, जिसको सबसे पहले एशियन Games के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था। Okay, Russia football, chess, Scotland rugby, हम लोग जानते हैं कि रग्बी क्या होता है। भूटान का नेशनल गेम है आर्चरी। ब्राजील का भी नेशनल गेम है फुटबॉल। उसके बाद में इंग्लैंड का क्रिकेट और जापान का है जूडो। हाँ बिल्कुल सही हर्ष, बिल्कुल कहीं ना कहीं से कनेक्ट कर देते हैं, कहते हैं मैम मैंने तो डोरेमोन में देखा है। हाँ, रशिया का football, chess, yes, Scotland rugby, football, हाँ भूटान का है आर्चरी, ठीक है। सो इट्स बेटर कि आप उसको थोड़ा सा लिख लो तो आप लोगों के लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। गुड। अब इसके आगे का कोई भी जो चीज़ है जो हम लोग अभी अब गेम्स में और भी पढ़ेंगे, कुछ प्लेयर्स पढ़ेंगे, कुछ मेजर टर्म्स पढ़ेंगे जो हर एक गेम से रिलेटेड है। हम लोगों को पता है क्रिकेट में जब हम लोग देखते हैं बॉलिंग और कट और स्क्वायर कट, ये सब चीज़ें हम लोग कल नेक्स्ट अपनी क्लास में देखेंगे, ठीक है। तो कल की क्लास के लिए मिलते हैं। तो अब आपको क्या करना है, जो नए बच्चे आए हैं वो क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे Sainik School, ठीक है, Shaurya Bharat Sainik School चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और उसके बाद में नए और पुराने बच्चे मिलके सभी के सभी वीडियो को लाइक करेंगे। तो कल की क्लास के लिए मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।